गुड मॉर्निंग साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, कल यानी 28 नवंबर को जो आपका यूपी का एग्ज़ाम होना था, दोनों शिफ्टों का प्रथम पाली और द्वितीय पाली पेपर लीक हो जाने के कारण आपका जो है यह एग्ज़ाम निरस्त कर दिया गया था, ठीक है ना। तो अब सभी बच्चों के मन में एक डाउट है, यह जो आपका एग्ज़ाम है अब कब होगा, यानी यूपीटीटी की नई एग्ज़ाम थी तब क्या हो सकती है, आखिर हमारा एग्ज़ाम कब होगा। तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट आपके लिए निकल कर सामने आ रही है कि आपका जो यूपीटीटी की जो नई परीक्षा तिथि है वह छब्बीस दिसंबर हो गई है। छब्बीस दिसंबर को अब आपका यूपीटीटी का एग्ज़ाम होगा। ऐसा कई जगहों पर, कई न्यूज़ चैनलों में और कई आपके जो है चैनलों पर आपको बताया जा रहा है, ठीक है ना। तो आपकी जो नई यूपीटीटी की एग्ज़ाम डेट है यह छब्बीस दिसंबर हो गई है, यानी कि अब आपका एग्ज़ाम आज से जस्ट सत्ताईस दिन बाद आपका एग्ज़ाम होना है, ठीक है ना। तो आप सभी लोग अपनी तैयारियों में लग जाएँ। हालांकि अगर मैं बात करूँ छब्बीस दिसंबर को एग्ज़ाम होने की, तो इसके लिए अभी तक कोई भी ऑफिशियल जो है अपडेट सामने नहीं आई है, लेकिन यह है कि न्यूज़ चैनलों में और कई जगहों पर ऐसा बताया जा रहा है कि छब्बीस दिसंबर को आपका यूपीटीटी का एग्ज़ाम जो है होना है। तब तक के लिए अभी आपके पास मान लो अट्ठाईस से उनतीस दिन है। आप लोग इतने दिनों में अगर आप लोगों की पढ़ाई जो है पूर्ण रूप से नहीं हो पाई है, अगर आप आपने अपनी तैयारी को पूर्ण रूप से नहीं कर रखा है, तो आप क्या कर सकते हैं, उन उनतीस दिनों में अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं, ठीक है ना। तो सभी लोगों का एग्जाम ये मान लो कि उनतीस दिसंबर को होना है। धन्यवाद। को होना है। धन्यवाद।